अब वापस आ जाते हैं one raised by infinity form. I hope explanation समझ में आया होगा। तो इसमें सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, स्टैंडर्ड फॉर्मूला। ठीक है, उसमें पहला फॉर्मूला तो यही हो गया। स्टैंडर्ड फॉर्मूला का मतलब क्या है, e raise to power x minus one upon x, ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला था, उसका वैल्यू वन होता है। L N one plus x whole divided by x, अगर एक्स जीरो को जा रहा है तो उसका वैल्यू वन होता है। साइन एक्स अपॉन एक्स, उसका वैल्यू वन होता है अगर एक्स जीरो को जा रहा है तो। टेन एक्स अपॉन एक्स, उसका वैल्यू वन होता है। One minus cos x upon x square if x is standing toward zero, इसका वैल्यू हाफ होता है। तो ऐसे जितने भी अभी तक स्टैंडर्ड फॉर्मूला लिखाए गए उसी में अब नेक्स्ट फॉर्मूला ये आ गया, क्या कि limit x is standing toward zero sorry one plus x whole raise to power one by x. X अगर जीरो को जा रहा है तो ये जीरो को जाएगा, बेस वन को जा रहा है <coughs> सॉरी, और पावर इन्फिनिटी को जाएगा। पावर किधर जाएगा, प्लस इन्फिनिटी को, माइनस इन्फिनिटी को। इस एक्सप्रेशन में तो दोनों तरफ से जाएगा। अगर आर एच एल लोगे तो एक्स पॉजिटिव होगा, तब तो पावर जो है या फिर जो एक्सपोनेंट है वो प्लस इन्फिनिटी को जाएगा। अगर मैं एल एच एल लूँ तो एक्स जीरो की तरफ नेगेटिव साइड से जाएगा तो माइनस इन्फिनिटी जाएगा। किधर भी जाए कोई फर्क नहीं पड़ता। इसका स्टैंडर्ड आंसर ये है ई। ठीक है, तो अगर कहीं पे भी मेरे को इस तरह का एक्सप्रेशन दिखाई दे तो वहां पे मैं डायरेक्टली फॉर्मूला अप्लाई कर सकता हूँ। ठीक है, बस इस तरह के एक्सप्रेशन का मतलब क्या है, इस तरह के एक्सप्रेशन का मतलब ये है, गड़बड़ हो गया, इस तरह के एक्सप्रेशन का मतलब ये है कि अगर मान लिया हम ऐसे, सॉरी, हम्म, कि अगर, अरे एक मिनट, हम्म, कि अगर मान लिया ऐसे लिखा है वन प्लस समथिंग, ये ठीक है, तो जो यहाँ पे लिखा हुआ है वही वन अपॉन एग्जैक्टली यहाँ पे लिखा होना चाहिए, पहला कंडीशन ये फॉर्मूला लगाने के लिए, और दूसरा ये जीरो को जाना चाहिए, तभी ये वन रेस्ट पर इन्फिनिटी वाली फॉर्म बनेगी। और अगर ऐसा है तो मैं इसकी जगह ई लिख सकता हूँ। अब ये समथिंग चाहे कुछ भी हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मान लिया मैंने ऐसे लिखा limit x is tending towards pi by two one plus cos x raise to power sec x, ठीक है। तो अगर एक्स पाई बाई टू को जाएगा, 90 डिग्री को जाएगा, तो कॉस एक्स का वैल्यू कहाँ जाएगा, जीरो को, मेरे को पता है, और इसी का रेसिप्रोकल पावर में लिखा हुआ है, तो इससे मेरे को पता लगा कि one raise by infinity form है। One raise by infinity form है तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, ई आ जाएगा। ठीक है, क्या क्या चीज बोला, एक तो वन प्लस समथिंग होना चाहिए, ठीक है, दूसरा कंडीशन वो समथिंग जीरो को जाना चाहिए, तीसरा कंडीशन कि जो समथिंग है, समथिंग मतलब एक के आगे जो हमने जोड़ रखा है उसी का रेसिप्रोकल होना चाहिए और कुछ नहीं होना चाहिए। अगर मैं बोलूं कि पावर इन्फिनिटी को जा रहा है और ये वन के आगे जो नंबर लिखा है वो जीरो को जा रहा है, तो इतना बोलना सफिशिएंट नहीं है। पावर इसका रेसिप्रोकल भी होना चाहिए, इसका रेसिप्रोकल भी होना चाहिए यहाँ पे, तभी हम डायरेक्टली स्टैंडर्ड फॉर्मूला लगा सकते हैं, तभी मैं आंसर डायरेक्टली बोल सकता हूँ। ये ठीक है, पहला तो ये हो गया। दूसरा, अगर ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला है तो ऑफकोर्स यहाँ पे मैंने L H L R H L तो कुछ लिखा ही नहीं है, उसका मतलब क्या है कि दोनों के लिए वैलिड है तभी ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला बना। ये तो पूरा लिमिट लिखा हुआ है, पूरा लिमिट कब एग्जिस्ट करता है, जब एल एच एल और आर एच एल दोनों एग्जिस्ट करे एंड बराबर आए। तो अगर ये फॉर्मूला लिख दिया सारी फॉर्मूलों में ये, जैसे अगर हमने लिखा limit x is tending to zero sine x over x one होता है, तो limit x is tending toward zero plus sine x over x वो भी वन होगा, क्योंकि अगर पूरा लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है तो L H L and R H L भी दोनों एग्जिस्ट करेगा, उनका वैल्यू भी लिमिट की वैल्यू के बराबर ही होगा, तभी तो लिमिट लिखा जा सकता है, वरना तो लिमिट लिखा ही नहीं जा सकता। तो जैसे नीडलेस टू से कि मेरे को ये बोलना ही नहीं चाहिए कि अगर कोई मेरे से ये पूछे कि ये क्या है, one plus x raise to power one over x, तो मेरा आंसर क्या होगा, ऑफकोर्स ही, क्योंकि सेकंड वाला जो ये पॉइंट लिखा है that is nothing but first वाले का वन साइडेड लिमिट है, फर्स्ट वाले का ही आर एच एल है, तो अगर पूरा लिमिट ई है तो आर एच एल भी ई होगा, पूरा लिमिट तो ई जब ही आया होगा ना, जब आर एच एल और एल एच एल दोनों आया होगा। तो अगर आर एच एल लिखा तो फिर चलो हमने एल एच एल भी लिख दिया, limit x is tending toward zero minus one plus x whole raise to power one by x, this will also be, ठीक है। फोर्थ पॉइंट, मान लिया as x approaches towards a implies fx approaches towards मान लिया जीरो, ठीक है, then limit x is approaching towards a one plus fx one over fx, तो ये तो कुछ भी नहीं, वेरिएबल का नाम x की बजाय अगर fx हो जाए, और ऊपर क्या बोला कि जैसे जैसे x a की तरफ जा रहा है वैसे वैसे fx zero की तरफ जा रहा है, तो इसमें लिमिट में क्या लिखा है कि x a की तरफ जा रहा है, तो उसका मतलब क्या है कि ये जीरो की तरफ जा रहा होगा। तो तीन कंडीशन हमने बोला था कि वन प्लस समथिंग होना चाहिए, तो वो हो गया। दूसरा, वो समथिंग जीरो को जाना चाहिए, वो भी हो गया। तीसरा, उसी समथिंग का रेसिप्रोकल पावर में लिखा होना चाहिए, तो ये भी हो गया। तो तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो गया, तो फिर अब हम इसको ई बोल सकते हैं स्टैंडर्ड फॉर्मूले से। फोर्थ वाला इज नथिंग बट फर्स्ट वाला, यहाँ पे एफ एक्स को एक मिनट के लिए वाई बोल दो। अगर फर्स्ट में मैंने ये बोला कि one plus x whole raise to one by x, इसका लिमिटिंग वैल्यू ई है when x is tending towards zero, तो one plus y whole raised power one over y, उसका भी लिमिटिंग वैल्यू ई ही आएगा। वेरिएबल का नाम चेंज करने से प्रॉपर्टी चेंज थोड़ा हो जाएगा। ठीक है, ये फोर्थ पार्ट हो गया। और एक और लिख लेते हैं fifth part. Let as x approaches towards a, fx approaches towards 1 and gx approaches towards infinity। ठीक है, मान लिया जैसे जैसे x a की तरफ जा रहा है, fx 1 की तरफ जा रहा है एंड gx मान लिया इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है। ठीक है, then limit x is tending towards a raised to power gx। ठीक है, इसमें क्या बोला गया कि अगर मान लिया x a को जा रहा है तो fx 1 को जाएगा, gx infinity को जाएगा। इसने fx नहीं बताया, इसने बोला fx चाहे कुछ भी हो, तो इसमें अब डायरेक्टली फॉर्मूला तो लगेगा नहीं। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि हमें ये पता ही नहीं कि जो पावर में है वो रेसिप्रोकल है या नहीं, वो तो कोई भी फंक्शन हो सकता है। ठीक है, तो अब हमें ये लिमिट कैलकुलेट करना है, तो कैसे करेंगे? अगर x a को जा रहा है तो ये तो हमें दिख रहा है कि 1 को जा रहा है और ये इन्फिनिटी को जा रहा है। ठीक है, तो 1 रेश बाई infinity form तो है। अगर 1 रेश बाई infinity form है तो फिर इसे कैलकुलेट करेंगे। अब कैलकुलेट कैसे करेंगे, उसके लिए फिर वापस मैनिपुलेशन वही किया जो हमने प्रूव करते समय किया था कि इसको हमने e raise to power l n करके लिख लिया। ठीक है, थोड़ी देर पहले हमने बोला था ना कि सॉरी।